चल बेटा शुरू है। Hello, greetings to all of you. Welcome to Online Benchers, the one-stop solution for all the examinations in India. दोपहर के एक बज चुके हैं, हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार लाइव सेशन के साथ। भाई साहब जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाओ बेटा। आज है आपका द मोस्ट अवेटेड सीरीज की शुरुआत हो रही है। हाय गुरप्रीत, तरुण, आकांक्षा, मुनीष, सार्थक, लक्ष्मी प्रसाद, ईशांत, गुरप्रीत, लव, सभी लोग आ जाइए भाई फटाफट। सभी का स्वागत है आज के सेशन में। भाई साहब लाइक और शेयर ठोको यार, लाइक और शेयर ठोको ताकि भाई सब लोग जुड़ सके, तभी मजा आएगा। और मैं आपको बता दूं साफ शब्दों में भाई ये 50 बच्चों को पढ़ाने के लिए इतनी मेहनत नहीं की है भाई साहब, तो फटाफट आ जाइए। अब देखो बेटा, अब जब बात करते हैं Current Affairs की, समझो बेटा, अब Current Affairs आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। समझिए, आपका एग्जाम CDS 1 2021 कब है? तो भाई आपका एग्जाम CDS 1 2021 7 फरवरी को है। इसके साथ साथ आपका AFCAT का एग्जाम भी होने वाला है, याद रखिएगा। अब होता क्या है कि 7 फरवरी 2021 का जो एग्जाम होगा CDS 1 का, इसके लिए आपको कितनी Current Affairs चाहिए? तो कम से कम 13 महीने की Current Affairs आपको करनी होगी। कितने दिन की? 13 महीने की। सो 13 महीने की Current Affairs बेटा आपको करनी है। यहां पर एक दो महीने की नहीं, 13 महीने की Current Affairs करनी है। और इसकी शुरुआत कब से होगी? तो जनवरी 2020 से जनवरी 2021। तो जनवरी 2020 से जनवरी 2021 का पूरा Current Affairs कराऊंगा, मतलब 13 महीने का Current Affairs कराऊंगा। इसके लिए मैं आपके 13 सेशंस लूंगा, याद रखिएगा। 13 सेशंस आपके लिए मैं ले रहा हूं। आज से यह शुरू हो रहा है सिलसिला और यह आपका 3-4 फरवरी तक चलेगा। तो 13 सेशन होंगे। अब होता क्या है कि आज तक आपने Current Affairs बहुत अलग तरीके से पढ़ी होगी, लेकिन अब Current Affairs का पूरा चेहरा बदल जाएगा भाई साहब। बिल्कुल अलग तरीके से Current Affairs हम पढ़ेंगे। इस बार हम कैसे पढ़ रहे हैं, पहले हम क्या करते थे, क्वेश्चंस करते थे, बस हो जाता था। अब क्वेश्चंस के अलावा समझिएगा, इस बार हमारी Current Affairs बहुत अलग है। न्यूज, plus question plus solution. तो भाई साहब समझ रहे हो, news plus question plus solution. अब आपको, अब मैं ये बताऊंगा कि न्यूज में क्या-क्या था, ये भी समझिए, ये बहुत जरूरी है। जय हिंद भाई साहब, लाइक और शेयर बढ़ाओ यार, ये 80 बच्चों को पढ़वाने की इतनी मेहनत ना करो यार मुझसे। फटाफट लाइक और शेयर करो सब लोग बहुत तेजी से, ताकि और भी लोग जुड़ सकें। जल्दी जल्दी आ जाइए। क्लियर है सबको कैसे हम करने वाले हैं? सबको क्लियर हो गया? सो भाई साहब 13 महीने की करंट अफेयर होगी और डेली दोपहर को 1 बजे सेशन शुरू होगा, 1 पीएम। याद रखिए यह समय 1 बजे होगा, ठीक है बेटा। अब याद रखिएगा, आप CDS का पेपर में यह काम आ जाएगी, एफकैट में काम आ जाएगी, आईबी में काम आ जाएगी, सब में काम आएगी, कोई परेशानी नहीं, कोई भी जुड़े हमारे साथ। सो आज हम शुरू करेंगे जनवरी 2020। अब जनवरी 2020, अब समझिएगा, मतलब आज पढ़ा जनवरी खत्म, इसके बाद दोबारा जनवरी 2020 को उठाना ही नहीं अपने जीवन में। तो याद रखिएगा जनवरी 2020 आज हम करने वाले हैं और जनवरी 2020 की 50 सबसे टॉप खबरें उठाएंगे सबसे पहले। भाई साहब लाइक और शेयर सबसे पहले 100 प्लस लाइक पहुंचो, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, ठीक है बच्चा। अब देखो, अब ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की है, फटाफट इस ऐप को डाउनलोड कर लें, मैंडेटरी ऐप है सभी लोगों के लिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपके एग्जाम में 20 प्लस क्वेश्चन आएंगे और याद रखिएगा इससे शानदार current affairs कहीं मिलेगी नहीं। अब देखिए बेटा, शुरू करें, सब लोग रेडी हैं? यस कर दें, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सब लोग रेड्स कर लें, शुरू करते हैं सेशन। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब देखो बेटा, हमारी जनवरी की अगर बात करते हैं तो जनवरी 2020 में टोटल याद रखिएगा 50 खबरें थी। मतलब जनवरी 2020 में 50 खबरें सबसे ज्यादा लाइमलाइट में थी। कितनी? 50। तो 50 खबरें सबसे ज्यादा लाइमलाइट में थी जनवरी 2020 में। अब जनवरी 2020 में मैं आपको बताऊंगा वो 50 खबरें कौन-कौन सी और उनसे क्वेश्चन कैसे बनेंगे, समझिएगा। तो जनवरी 2020 में जो सबसे बड़ी खबर थी, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट। देखो भैया, भाई साहब ये देख सकते हैं प्रकाश जावड़ेकर जी हमारे देश में, और आप देख सकते हैं वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, एक क्वेश्चन एग्जाम में गारंटी आएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट से, याद रखिएगा। So world sustainable development summit January 2020 की एक बहुत बड़ी घटना है, याद रखिएगा। अब समझिएगा, अब इससे क्वेश्चन कैसा बनेगा, आइए देखते हैं। ये देखिएगा, consider the following statement with respect to the world sustainable development summit. अब मुझे आपको बात समझ में आई, अब आपको बात समझ में आई, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। मतलब वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट आपके एग्जाम में आ रही है, अब इसका क्वेश्चन किस तरह से आएगा, वो इस तरह से आएगा, देखिएगा। Consider the following statement with respect to the World Sustainable Development Summit. It is an annual flagship event of the Energy and Resource Institute, TERI.
The theme for the year 2020 is mapping the future road for energy, और WSDS 2020 will focus on the need to access global contribution made and the next step to be undertaken by the world community to meet the 17 SDGs. पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है, जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, जवाब दीजिए फास्ट। हाँ जी जल्दी देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट देखिएगा, so it is an annual flagship event, याद रखिएगा, बिल्कुल सही है बेटा। एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट टेरी का है। इसमें याद रखिएगा कि 17 एसडीजीज बताए गए हैं, आपको मालूम होना चाहिए। 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बताए गए हैं जो हमें करना है, ये भी स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये थीम ये नहीं था, याद रखिएगा। सो थीम ये नहीं था, राइट आंसर डी हो सी हो जाएगा 1 एंड 3, क्योंकि जो थीम था याद रखिएगा वो यहां पर ये थीम नहीं हुआ करता था, याद रखिएगा, ठीक है। तो थीम था मेकिंग द डेकेड काउंट, याद रखिएगा, टुवर्ड्स 2030। आपको मालूम होना चाहिए कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसे हमें सन 2030 तक पूरे करने हैं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को बेटा हमें सन 2030 तक पूरे करने हैं और 17 इसमें गोल्स बताए गए हैं, एसडीजीज बताए गए हैं, याद रखिएगा। तो यह था कि मेकिंग द डेकेड काउंट, मतलब 2020 से 2030 को काउंट में रखना है, हमें डेवलपमेंट गोल्स को पता करना है। So I hope it is clear to all of you. पहली खबर यह थी वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से क्वेश्चन जरूर आएगा, गारंटी याद रखिएगा। अब देखिए दूसरी खबर क्या है, ये देखिए एक्सरसाइज संप्रीति 8, ये देखिए ये जनवरी 2020 की दूसरी बड़ी खबर है, याद रखिएगा। ये देखिएगा एक्सरसाइज संप्रीति 8, ये आठवें जो संप्रीति एक्सरसाइज हुई है ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और इससे क्वेश्चन आने की बहुत ज्यादा चांसेस हैं। चलो भाई देखते हैं क्वेश्चन क्या आएगा। Consider the following statement respect to the Sampriti. It is a bilateral defence cooperation between India and Bangladesh, बहुत अच्छी बात है। The exercise will be hosted alternatively by the participating countries. The ninth edition of the exercise is being conducted at Meghalaya, India. जल्दी बताइएगा कौन सा स्टेटमेंट सही है, फास्ट जल्दी देखिएगा। संप्रीति एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, जल्दी बताओ। ये 2020 का है बेटा, याद रखिएगा ओमकार बेटा, यहां पर बात 2020 की आ रही है। ये बाइलेटरल एक्सरसाइज है, बिल्कुल सही है, ये ऑल्टरनेट होती है और नाइन्थ एडिशन जो है exercise is being is being conducted at Meghalaya India, बिल्कुल सही है, बहुत अच्छा। राइट आंसर डी हो जाएगा, 1 2 एंड 3 सारे के सारे राइट आंसर है, 1 2 3 सारे सही हैं, बहुत बढ़िया।
तो संप्रीति काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आठवीं जो है वो नवी जो है बेटा वो मेघालय के उमरॉय में हुई थी, बिल्कुल सही बात है, शाबाश, बहुत अच्छे। नेक्स्ट तीसरी खबर आप देखिएगा, ये देखो बेटा नगोबा जटरा, नगोबा जटरा केसलपुर। ये देखो बेटा, आपको मालूम है कि हमारे यूपीएससी को ये ट्राइबल फेस्टिवल्स एग्जाम में पूछने का बहुत शौक है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, ये देखिए तीसरी खबर है बेटा नगोबा जटारा केशलापुर, ये भी बहुत बड़ी खबर है क्योंकि खबरें तो बेटा मैं आपको एक्सप्रेस 365 में पढ़ाता ही हूं। तो अब नगोबा जटारा से क्वेश्चन क्या बन सकता है देखिएगा। Nagoba Jatara is a tribal festival कहां पर होता है? तेलंगाना, उड़ीसा, तमिलनाडु, केरला। जल्दी बताओ। नगोबा जाटरा के बारे में आपने सुना होगा। फास्ट क्वेश्चन नंबर तीन को देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, नगोबा जटारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमारे यूपीएससी को जो ट्राइबल फेस्टिवल्स हैं ये पूछने का बहुत ज्यादा शौक है। लाइक और शेयर होते रहना चाहिए। बहुत बढ़िया, शाबाश, जवाब आ रहे हैं मेरे पास, बहुत बढ़िया। नगोबा जटारा जो है बेटा ये फेस्टिवल तेलंगाना में है, बिल्कुल सही है, याद रखिएगा। ये जो है बेटा आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट में होता है, तेलंगाना में, केशलपुर विलेज में, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, ये गोंड ट्राइब्स बनाती हैं for ten days. So Gond tribes दस दिन के लिए बनाती हैं। Tribal people from Maharashtra, Chhattisgarh, Orissa and Madhya Pradesh belonging to Mesram clan offer players to the festival. याद रखिएगा यहां पर एक बहुत फेमस डांस होता है जिसे गुसाडी डांस कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो गुसाडी नाम का एक बहुत फेमस डांस भी यहां पर होता है, बहुत अच्छे। नेक्स्ट, अब चौथी खबर क्या न्यूज में थी ये देखिएगा। चौथी खबर बहुत अच्छी है, INS Airavat reach Madagascar for operation Vanilla. आपको मालूम होगा ये ऑपरेशन वनीला, याद रखिएगा ये चौथी खबर है। तो चौथी खबर जनवरी 2020 में यह भी थी ऑपरेशन वनीला को लेकर के, ये आपके एग्जाम में आने की बहुत चांसेस हैं। अब इसमें क्वेश्चन कैसा बन सकता है ये समझते हैं। Indian Navy has launched Operation Vanilla to provide humanitarian assistance disaster relief at Iran, Iraq, Sudan, Madagascar. जल्दी बताओ फास्ट। ऑपरेशन वनीला के बारे में आपने सुना होगा इंडियन नेवी में, बहुत अच्छा, जल्दी बताइएगा। ऑपरेशन वनीला आपने सुना होगा बेटा, एक तूफान आया था जिसका नाम था डायन। एक तूफान आया था, उस तूफान का नाम था डायन, आपने सुना होगा। और इस डायन तूफान जो आया था यह मडागास्कर में आया था, अफ्रीकन कंट्री, और यहां पर ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ वर्क प्रोवाइड किया था, याद रखिएगा इंडियन नेवी ने। इसके लिए इंडियन नेवी का शिप गया था जिसका नाम था बेटा आईएनएस ऐरावत। तो याद रखिएगा, सो आईएनएस ऐरावत गया था ऑपरेशन वनीला के लिए, जो कि मडागास्कर में, याद रखिएगा, डायन नाम का तूफान आ गया था, उसके लिए गया था। बहुत बढ़िया रिलीफ वर्क प्रोवाइड किया था। लाइक और शेयर हो जाए यार, बहुत बढ़िया, शाबाश, क्या बात है, दिल खुश कर रहे हैं लोग आज। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, देखिएगा। हाँ जी, अब देखिए पांचवी खबर क्या है, two senior citizen services namely missing person search and generate vehicle NOC recently seen in news was launched by, ये देखिएगा दो सिटीजन सर्विसेज शुरू की गई थी, missing person search and generate vehicle NOC. ये नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने, नीति आयोग ने, bureau of police research and development ने या नन ऑफ द अबव? जल्दी बताओ, ये दो सिटीजन सर्विसेज जल्दी हमारे देश में शुरू की गई थी, जल्दी बताइए किसने शुरू की थी? क्वेश्चन नंबर पांच, हाँ जी, तो एक सेंट्रल डेटाबेस हमारे देश में बनाया जा रहा है, याद रखिएगा, ठीक है, मिसिंग पर्सन सर्च। अब होता क्या है कि खोए हुए लोगों की जानकारी के लिए एक सेंट्रल डेटाबेस बनाया जाएगा और जनरेट व्हीकल एनओसी। तो ये दोनों सर्विसेज जो है बेटा एनसीआरबी ने शुरू किया था, जिसे आप national crime records bureau of India के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, राइट आंसर ए है। ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, अगर सेशन अच्छा लग रहा है लाइक और शेयर करते रहिएगा, बहुत अच्छा। नेक्स्ट अगली खबर है, ये देख लीजिएगा, हाँ जी, छठी खबर क्या है कि the which of the following has been publishing the data on police organisation annually since 1986। देखो बेटा, which of the following has been publishing the data on police organizations DOPO annually since 1986। Question number 6 को देखिएगा, national crime research bureau, NITI Aayog, bureau of police research and development, none of the above. Police organisations के ऊपर ध्यान दीजिएगा, आप क्वेश्चन का आंसर गलत मत दीजिएगा बेटा। देखो data on police organisation DOPO, याद रखिएगा एनसीआरबी जो है वो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो है, वो हमारे देश में क्राइम का वॉचडॉग है, पुलिस का नहीं है। So bureau of police research and development, right answer बेटा सी हो जाएगा, याद रखिएगा। बहुत अच्छा, क्वेश्चन नंबर पांच छह का राइट आंसर सी है। So union home minister Amit Shah release the data on police organisations, याद रखिएगा, हाँ जी। तो इसमें बताया था कि हमारे देश में टोटल पुलिस फोर्स कितनी है, तो पच्चीस लाख पंचानवे हजार है, ठीक है बेटा, हाँ जी। अब देखिएगा, who among the following wrote Ramadasu Keerthanalu, याद रखिएगा, हाँ जी, ये देखिए किताब देखिए बहुत अच्छी है, इसका नाम है, सातवां क्वेश्चन है, who among the following wrote Ramadasu Keerthanalu, जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर सात को देखिएगा, हाँ जी, भक्ता रामदासु हैं, नननिया भट्टरका हैं, विश्वनाथ सत्यनारायणा हैं या बमरे पोथाना है। अब ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया है, इसके पीछे का लॉजिक आपको अब समझ में आएगा, समझिएगा। पहले यहां पूछा गया है रामदासु कीर्थनालु किसने लिखा है। अभी याद रखिएगा इसके जो ऑथर हैं उनकी बेटा एक बहुत बड़ी मूर्ति लगाई गई थी। राइट आंसर है भक्ता रामदासु, याद रखिएगा। सो भक्ता रामदासु याद रखिएगा, 11 feet imposing bronze statue of Bhakta Ramadasu, the renowned saint composer of 17th century, was unveiled at his birthplace Nelakondapalli in Telangana Khammam district, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा 11 फीट की ब्रॉन्ज स्टैचू भक्ता रामदासु की लगाई गई है इनके गांव में जिसका नाम है नीलाका पंडी, जो कि तेलंगाना के खन्नम डिस्ट्रिक्ट में है, याद रखिएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, ये Current Affairs का है। आगे बढ़ते हैं, आठवीं खबर पे आते हैं। अब देखिएगा, Al Quds is the Arabic name for which of the following places. जल्दी बताइएगा, अल कुद्स, ये देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Al Quds is the Arabic name of which of the following places. अभी आपको मालूम होगा इसको लेकर काफी विवाद भी चल रहा था, जल्दी बताइएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, जेरूसलम, मोसुल, अंकारा या कायरो, इस चीज, इस प्लेस को लेकर काफी हंगामा भी चल रहा था, जल्दी बताओ फास्ट। अल कुद्स, बहुत अच्छे, वेरी गुड, राइट आंसर बेटा जो होगा वो जेरूसलेम हो जाएगा, बिल्कुल सही है, आपको मालूम होगा। President Donald Trump's Middle East plan, peace to prosperity, a vision to improve the lives of the Palestinian Israeli people was recently released. अब होता क्या है आपको मालूम होगा बेटा, वेस्ट एशिया क्राइसिस के बारे में तो आपने सुना होगा। अब होता क्या है कि वेस्ट एशिया क्राइसिस क्यों बढ़ी है आप समझिएगा। दो देश हैं वेस्ट एशिया में, एक इजराइल है और एक पैलेस्टीन है। अब होता क्या है कि इजराइल और पैलेस्टीन दोनों जो है जेरूसलम को लेकर काफी विवाद रहा है। जेरूसलम को लेकर विवाद क्यों रहा है समझिएगा, क्योंकि क्रिश्चियंस मानते हैं कि जेरूसलम जो है वहां पर जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था, वो उनके लिए एक पवित्र स्थान है। और मुसलमान मानते हैं, जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो ये मानती है कि जो जेरूसलम है वहां पर उनकी एक बहुत पवित्र मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद अल अक्सा, जो कि ब्लू मॉस्क है, जहां पर वो मानते हैं कि जो प्रॉफिट मोहम्मद थे, जो कि इस्लाम के सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉफिट थे, उन्होंने वहां पर नमाज पढ़ाई थी। अब होता क्या है कि जेरूसलम जो है बेटा वो बोन ऑफ कंटेंशन है। सो बोन ऑफ कंटेंशन जो है वो जेरूसलम है। फिलहाल जेरूसलम पर कब्जा जो है वो इजराइल का है, हालांकि पैलेस्टीनियंस कहते हैं कि वो हमारा है। अब होता क्या है कि जेरूसलम को लेकर के जो है बहुत लड़ाई है और आज से नहीं है, नाइनटीन सिक्सटीज के जमाने से चल रही है। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने मिडिल ईस्ट प्लान निकाला था, पीस टू प्रॉस्पेरिटी। उन्होंने कहा पीस लाना चाहिए और पीस के लिए उन्होंने vision to improve the lives of the Palestinian Israeli people were recently release. तो याद रखिएगा डोनाल्ड ट्रंप यहां पर मध्यस्थता करते हुए नजर आए थे। सो अल कुद्स को लेकर हुआ था, तो अल कुद्स याद रखिएगा वो जेरूसलम का नाम है, इसी प्लेस को लेकर वो पीस टू प्रॉस्पेरिटी प्लान अपना लेकर आए थे। नवी खबर देखिएगा, ये देखिए नवी खबर बहुत बड़ी है। नवी खबर जो है बेटा नेशनल साइंस फाउंडेशन को है। तो नेशनल साइंस फाउंडेशन को लेकर खबर है, ये देख सकते हैं, जिसका नाम है बेटा आयोनिन सो, सोलर टेलीस्कोप। ये देखिएगा, ये काफी बड़ी खबर बन सकती है एनएसएफ की नेशनल साइंस फाउंडेशन को लेकर के। और याद रखिएगा हमारे यूपीएससी को साइंस और टेक के क्वेश्चन बहुत बड़े पसंद आते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, consider the following statement with respect to the Daniel K आइनो सोलर टेलीस्कोप, जिसे DKIST कहा गया है, it is the most powerful solar telescope in the world. The primary objective is to observe magnetic fields on the sun in order to understand its dynamic behavior. पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है। ये देखिएगा बेटा, डैनियल के इनॉय सोलर टेलीस्कोप जिसे DKIST कहा गया है, क्वेश्चन नंबर 9 को देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अभी आपने हबल टेलीस्कोप वगैरह के बारे में सुना होगा, बहुत ही फेमस टेलीस्कोप्स हैं हबल। अब ये देखिए, ये बड़ी खबर है। So it is the most powerful solar telescope in the world, बिल्कुल सही है। The primary objective is to observe magnetic fields on the sun in order to understand dynamic behaviour, बिल्कुल सही है। तो याद रखिएगा ये काफी पावरफुल टेलीस्कोप है, डैनियल के इनॉय सोलर टेलीस्कोप, याद रखिएगा। ये नेशनल साइंस फाउंडेशन का क्वेश्चन है। Recently the world's largest solar telescope takes its first shot of the sun. The Daniel K DKIST shot the highest resolution photo of the sun ever taken. तो आज तक आप देखेंगे सन की इतनी साफ फोटो कभी नहीं आई है। देख सकते हैं ये सन की फोटो और इसको आप देख सकते हैं बहुत करीब से लिया गया है, याद रखिएगा। सो ये देखिएगा, ये फोटो देखिए बेटा, ये कितनी ज्यादा साफ फोटो है। आज तक सन की कभी भी ऐसी जो है स्पेस, ऐसी फोटो आज तक नहीं ली गई है। सो याद रखिएगा ये काफी इंपॉर्टेंट है। नेशनल साइंस फाउंडेशन के DKIST सोलिस्कोप अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया और याद रखिएगा यूपीएससी को हमारे साइंस और टेक की खबरें बहुत पसंद हैं। भाई साहब लाइक और शेयर करिए, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 9 हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, ये देखिएगा, ये भी काफी न्यूज में थी। The Y S Malik committee sometime seen in the news recently is associated with which of the following. Y S Malik committee आपने सुना होगा और कमिटीज कमीशन के क्वेश्चन भी बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो ये Y S Malik committee news में थी, किसके लिए थी जल्दी देखिएगा। हाँ जी बेटा, हर सेशन में 50 क्वेश्चन होंगे, मतलब 13 क्वेश्चन, 13 सेशन में 650 क्वेश्चन होंगे। जल्दी देखिएगा, Y S Malik committee question number 10 को देखिएगा। ये काफी इंपॉर्टेंट कमेटी थी, सन 2020 में काफी न्यूज में थी वाई एस मलिक। तो आपको मालूम होना चाहिए ये रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे से रिलेटेड थी, याद रखिएगा। Ministry of Road Transport and Highways recently constituted a committee headed by Y S Malik to identify key issues and recommend methods for transforming Indian Academy of Highway Engineers into the world-class premier institute, full comprehensive expertise on highway sector. तो अब याद रखिएगा ये कमेटी क्यों बनाई गई थी, ताकि हमारा जो Indian Academy of Highway Engineers है, जिसे IAHE कहते हैं, उसे वर्ल्ड क्लास प्रीमियर इंस्टीट्यूट बनाना है हाईवे सेक्टर का। तो ये कमेटी इसलिए बनाई गई थी ताकि Indian Academy of Highway Engineers जो है इसे world class premier institute of highway sector का बनाना था, इसके लिए कमेटी बनाई गई थी। काफी इंपॉर्टेंट है, लाइक और शेयर ठोकते रहिए और लोगों को जोड़िए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वाई एस मलिक कमेटी याद रखिएगा, 10वां क्वेश्चन। 11वीं खबर क्या है?
ग्यारहवीं खबर देखिएगा, बायोरॉक और mineral accretion technology sometimes seen in the news is related to, जल्दी बताइएगा क्वेश्चन नंबर 11 को देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो बायोरॉक और mineral accretion technology sometimes seen in the news recently related to, जल्दी बताइएगा। आपने खबर सुनी होगी बायोरॉक और मिनरल रॉक एक्रीशन टेक्नोलॉजी, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 11 को देखिए, ये टेक्नोलॉजी किससे जुड़ी हुई है जल्दी बताइएगा। सो पॉलीमेट्रिक नॉड्यूल्स हैं, कोरल रीफ्स रेस्टोरेशन है, पेट्रोलियम एक्सट्रैक्शन है, emission of free energy generation है। भाई आपको मालूम है कि जो हमारे आइलैंड्स होते हैं, जो कोरल आइलैंड्स होते हैं, उन पर लगातार जो है उनका डिग्रेडेशन हो रहा है। तो कोरल रीफ्स को रेस्टोर करने के लिए बायोरॉक और मिनरल रॉक एक्रीशन टेक्नोलॉजी आई है। ये काफी इंपॉर्टेंट खबर है, याद रखिएगा। So Biorock, the Zoological Survey of India with help from Gujarat Forest Department is attempting for the first time to process, uh, time a process to restore coral reefs using biorock और मिनरल एक्रीशन टेक्नोलॉजी। तो याद रखिएगा कि कोरल रीफ्स को रिस्टोर करने के लिए बायोरॉक और मिनरल एक्रीशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने with the help of Gujarat Forest Department. So Gujarat Forest Department का साथ मिलकर के जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो रिस्टोर करना चाह रही है कोरल रीफ्स को बायोरॉक टेक्नोलॉजी की मदद से। बहुत अच्छे, लाइक और शेयर हो जाए। ग्यारहवें का राइट आंसर भी है। अब ये देखिएगा बेटा, ये क्वेश्चन काफी बड़ा हो सकता है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी बड़ा क्वेश्चन हो सकता है। Question number 12, consider the following statement with respect to the palm oil import. Palm oil import क्यों इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन? क्योंकि बेटा ये एनआरसी और सीएए से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में काफी इंपॉर्टेंट आ सकता है। तो China is the world's largest importer of palm oil. India imports most of its refined palm oil from Malaysia and crude palm oil from Indonesia. पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है। बारहवें को देखिएगा, पाम ऑयल का क्वेश्चन ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको मालूम होना चाहिए। भारत सरकार ने अभी एक एक्शन लिया था। आपको मालूम होगा कि 2020 में हमारे देश में शुरुआत के जो तीन महीने थे वो सीएए और एनआरसी को लेकर काफी बवाल थे। तो सीएए और एनआरसी को लेकर काफी हमारे देश में हंगामा मचा हुआ था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स। तो याद रखिएगा हमारे देश में सीएए और एनआरसी को लेकर काफी हंगामा था। और हुआ यह कि जो भारत सरकार ने सीए और एनआरसी की बात की जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने में 2020 में, इसमें मलेशिया ने क्या कहा कि मलेशिया ने कहा कि भारत सरकार जो है वो बायस्ड लॉज बनाती है, जो कि मुसलमानों के लिए जो है शोषण होता है, कहां पर, भारत में मुसलमानों का शोषण होता है, ऐसा मलेशिया ने कहा था। सो भारत सरकार ने कहा कि ठीक है भैया, तुम अगर ऐसी बातें हमारे लिए करोगे तो भारत सरकार ने मलेशिया से पाम ऑयल खरीदना बंद कर दिया था, याद रखिएगा। इसलिए क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो भारत ने मलेशिया से पाम ऑयल का इंपोर्ट बंद कर दिया है। कारण यह है क्योंकि उन्होंने, याद रखिएगा, काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया था सीए और एनआरसी को लेकर भारत सरकार को। यह गलत स्टेटमेंट है क्योंकि याद रखिएगा इंडिया जो है सबसे बड़ा पाम ऑयल इंपोर्टर है। राइट आंसर टू ओनली हो जाएगा। सो पाम ऑयल को सबसे ज्यादा इंपोर्ट भारत करता है और भारत ये इंपोर्ट जो है वो मलेशिया से करता है, याद रखिएगा। लेकिन होता यह है कि सीएए और एनआरसी को लेकर के जो मलेशिया की सरकार ने जो कहा था उसको लेकर भारत सरकार ने एक्शन लिया और मलेशिया से पाम ऑयल का इंपोर्ट बंद कर दिया था। ठीक है, दमन गुप्ता बिल्कुल चल रही है क्योंकि ये उनके लिए भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, याद रखिएगा। सो ये क्लास जो है बेटा हमने उनके लिए भी फ्री करी है, जो हमारे बच्चे जो यूट्यूब पर हैं उनके लिए भी current affairs फ्री रहता है, याद रखिएगा। तो current affairs सबके लिए फ्री है, आपके लिए यहां पर मिल रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए बेटा, ये तीसरी खबर काफी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। भुवन, आपने इस पोर्टल के बारे में सुना होगा, भुवन पोर्टल, और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट खबर हो सकती है, याद रखिएगा। सो याद रखिएगा, Bhuvan gateway to Indian Indian earth observation data products and services. ये देखिए, इससे क्वेश्चन आ सकता है भुवन पोर्टल से। सो भुवन पोर्टल अभी हमारे देश में शुरू किया गया और इससे एग्जाम में क्वेश्चन आने की चांसेस बहुत जरूरी हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या हो सकता है? Bhuvan Panchayat 3.0 web portal which was launch recently was developed by, सुनिएगा अब समझिएगा क्यों इसको डेवलप किया गया। क्वेश्चन नंबर तेरह को देखिएगा। The project is meant to provide geospatial services to aid gram panchayats developing planning process for the Ministry of Panchayati Raj. It was launched by the Indian Space Research Organisation. तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है भुवन, याद रखिएगा। ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, अरे बहुत तगड़ा पोर्टल है ये भुवन, एक क्लियर दिखते हैं। बिल्कुल बेटा ये बहुत अच्छा पोर्टल है और ये आपके एग्जाम में भी जरूर आ सकता है, याद रखिएगा। सो ये इसलिए बनाया गया है ताकि ग्राम पंचायतों को मदद मिल सके। The project is meant for to improve geo spatial services to aid gram panchayat develop planning process of the ministry of Panchayati Raj. It was launch by the Indian Space Research Organisation. बिल्कुल सही है, both one and two is the right answer. बहुत बहुत बहुत, ताकि इसकी मदद से जो है हमारे जो पंचायती राज सिस्टम है उनको मदद मिल सके अपनी प्लानिंग करने में। बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे। लाइक और शेयर होते रहना चाहिए भाई साहब, लाइक और शेयर में कमी हो रही है भाई साहब। अभी सिर्फ 150 बच्चे, बताओ बेटा तुम जानते हो इस current affairs को बनाने के लिए मैं पिछले करीब करीब एक महीने से लगा हुआ हूं, एक महीने की मेहनत है तब जाके current affairs निकला है तुम्हारे लिए। ठीक है बेटा, तो लगा दो आग। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, ये देखिए बड़ी खबर है।
ये बड़ी खबर है, commissioning ceremony of ICGS Amrit Kaur and Annie Besant. आपने सुना होगा बेटा, Indian coast guard, Indian coast guard ने दो नई बोट्स लाई हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो अमृत कौर और एनी बीसेंट, याद रखिएगा। सो अमृत कौर और एनी बीसेंट, ये बहुत बड़ी खबर है हमारे डिफेंस वाले बच्चों के लिए, तबाही मच जाएगी। बहुत बढ़िया, शाबाश। ये देखिएगा, तो होता क्या है कि consider the following statement respect to the Annie Besant ship. आपको मालूम होना चाहिए कि इंडियन कोस्ट गार्ड ने दो शिप्स इंक्लूड की हैं अपने बेड़े में, जिसका नाम है एनी बीसेंट और याद रखिएगा दूसरी का नाम है Amrit Kaur. It is an advanced patrol ship of the Indian Navy, belongs to the Saryu class. It has been indigenously designed, built and commissioned at the Khidder Port Dock, Kolkata. जल्दी बताइएगा कौन सा स्टेटमेंट सही है। क्वेश्चन नंबर 14, जल्दी देखो, बहुत बढ़िया, शाबाश, ओके, क्या बात है। जल्दी देखिएगा statement respect to the Annie Besant ship. देखो बेटा, it is an advance patrol ship of Indian Navy नहीं, तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड की है, ये गलत है, ये सही है, राइट आंसर 2 ओनली है, याद रखिएगा। सो ये दो शिप्स हैं, याद रखिएगा, एक का नाम है एनी बीसेंट और एक का नाम है, याद रखिएगा, Amrit Kaur. Okay, two Indian coast guard ships Annie Besant, Amrit Kaur were commissioned by defence secretary. The ship Annie Besant is a third fast patrol vessel of the Priyadarshini class. The ship has been indigenously designed and built and commissioned by Khidder Port Dock. बहुत बढ़िया, शाबाश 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 शाबाश, बहुत बढ़िया। अब ये देखो बेटा, ये तो बहुत बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ी खबर है, तबाही खबर है, बहुत बड़ी। स्पाइट्जर मिशन देखो भैया, ये जो है ना स्पाइट्जर मिशन, क्वेश्चन नंबर 14 जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, सॉरी 14 नहीं होगा 15, ये 15वीं खबर बहुत बड़ी है, याद रखिएगा स्पाइट्जर के लिए। स्पाइट्जर मिशन आपने सुना होगा और ये आपके एग्जाम में आने की बहुत चांसेस हैं, याद रखिएगा। स्पाइट्जर मिशन जल्दी देखो, Consider the following statement respect to the Spitzer mission. Question number 15 को देखिएगा। It is a space borne observatory designed to study the early universe in infrared. It is a part of the ESA Great Observatory Program. ESA का मतलब क्या है? European Space Agency. जल्दी देखो, जवाब दो फटाफट। पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है, लाइक और शेयर। बहुत अच्छे, बहुत आसान क्वेश्चन है। स्पाइट्जर मिशन आपने सुना होगा बेटा, याद रखिएगा अर्ली यूनिवर्स, हमारा यूनिवर्स का इवोल्यूशन कैसे हुआ उसको स्टडी करने के लिए स्पाइट्जर मिशन निकाला गया था, बिल्कुल सही है। लेकिन बेटा ये ईएसए का कार्यक्रम नहीं, नासा का कार्यक्रम है, बिल्कुल सही है, राइट आंसर 1 ओनली हो जाएगा। सो स्पाइट्जर मिशन आपके एग्जाम में आने की बहुत चांसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मिशन है स्पाइट्जर मिशन, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है। क्वेश्चन नंबर 15 हो गया। क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा। अब देखिए बेटा, ये देखो, ये देखो क्वेश्चन नंबर 16, बड़ी खबर। ये देखो बेटा, ये वॉल्केनो जो है ना फट गया था, इसने काफी तबाही मचाई थी। टाल वॉल्केनो आपके एग्जाम में आएगा, बिल्कुल आने की चांसेस हैं। क्वेश्चन नंबर 16 टाल वॉल्केनो याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिएगा Taal volcano sometimes in news, recently located in Japan, Indonesia, Philippines, Guatemala. जल्दी बताओ, ये टाल वॉल्केनो फट गया था जिसके वजह से लाखों लोग जो हैं बेटा वो डिस्प्लेस हो गए थे। टाल वॉल्केनो कहां है? फास्ट क्वेश्चन नंबर 16, बहुत बड़ी खबर है। टाल वॉल्केनो जल्दी बताइए कहां स्थित है? वेरी गुड बेटा, टाल वॉल्केनो जो है आपका फिलीपींस में स्थित है, याद रखिएगा। यह भी फट गया था जिसके याद रखिएगा 3,76,000 लोग डिस्प्लेस हो गए थे, लेकिन बाद में याद रखिएगा उन्हें वापस पहुंचा दिया गया। बहुत बढ़िया, राइट आंसर सी हो जाएगा, 3,76,000 याद रखिएगा। बहुत बढ़िया। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो भैया देखो, पीडीएफ मैं आपको साफ शब्दों में बता दूं कि इसके लिए आपको ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ऑनलाइन बेंचर्स की जब आप ऐप पर जाएंगे ना तो पीडीएफ आपको मिलेगी। सो पीडीएफ आपको याद रखिएगा ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप को मिलेगी, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी दमन गुप्ता, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। सो ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप को डाउनलोड करिएगा, वहां पर पीडीएफ मिलेगी। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए अगली खबर बहुत बड़ी है। ये देखो बेटा, सत्रहवीं खबर जी सेवेंटी सेवन से आ सकती है। तो जी सेवेंटी सेवन को आपने सुना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है। जी सेवेंटी सेवन से क्वेश्चन आने की बहुत सारी चांसेस हैं। सत्रहवां क्वेश्चन देखिएगा, आइए देखते हैं। Consider the following statement respect to the G seventy seven. It is the largest intergovernmental organisation with the membership of 77 developing countries and United Nations. Palestine has been elected as the G77 chair for 2020. पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। G77, बहुत अच्छा, शाबाश मेरे बच्चों, आंसर दो जल्दी। देखो तो G77 सत्रहवां क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, जल्दी देखते हैं कौन सही जवाब देता है। भाई आपको मालूम होना चाहिए दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये गलत हैं, नाइदर वन नाइदर टू। आप पूछोगे ऐसा क्यों है, क्योंकि आपको मालूम है कि जी सेवेंटी सेवन की शुरुआत 64 में हुई थी, लेकिन याद रखिएगा आज की तारीख में याद रखिएगा ये बहुत बड़ा ग्रुप है और इसमें टोटल 134 सदस्य हैं, 77 नहीं है। 1964 में जब शुरू हुआ था तब 77 सदस्य थे, अब 134 सदस्य हैं। पहली चीज। दूसरी चीज याद रखिएगा, गयाना को बनाया गया है चेयरमैन, तो याद रखिएगा। सो पहली चीज यह है कि इसके अंदर 134 सदस्य हैं। दूसरी चीज यह है कि इसका जो चेयरमैन है वो गयाना को बनाया गया है। ये और ये दोनों स्टेटमेंट गलत है, नाइदर वन नाइदर टू, बिल्कुल सही है, शाबाश, बहुत अच्छे, very good. So D is the right answer. 17 question हो गए। 18वां देखो, ये देखो, ये भी बड़ी खबर है।
Download the all new Gati mobile app. ये देखो गति मोबाइल ऐप निकाली गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये गति मोबाइल ऐप से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की बहुत चांसेस हैं। जल्दी देखिए, 18वीं खबर है गति मोबाइल ऐप को लेकर। Gati web portal sometimes in the news related to, जल्दी बताओ गति नाम देखो बेटा, Gati, people to file their complaints regarding issue they face in the railways, a single platform which provides services to all Indian citizens from central to local government bodies as well as private organization, help to visually impaired recognize currency, monitor road and highway projects. जल्दी देखो, बहुत अच्छा है, आपको मालूम होना चाहिए गति मतलब स्पीड, मतलब किस स्पीड से हमारे देश में रोड्स और हाईवेज आगे बढ़ रहे हैं, इसको जानने के लिए गति वेब पोर्टल बेटा नितिन गडकरी साहब ने लॉन्च किया था। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। गति वेब पोर्टल ये इसके लिए था कि हमारे देश में रोड्स और हाईवेज के डेवलपमेंट का काम कैसा चल रहा है, उनकी स्पीड क्या है, उसको मॉनिटर करने के लिए Gati web portal ministry of roads highways ने किया था। बहुत अच्छे, वेरी गुड। लाइक और शेयर हो जाए, क्या बात है भाई साहब, अच्छा लग रहा है क्लास तो लाइक दिखाएँ, खराब लग रही है डिसलाइक भी दिखाने में कमी मत करिए, लेकिन अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है तो उसे आगे जरूर बढ़ाइए। बहुत अच्छे, वेरी गुड। 19वीं खबर भी बहुत बड़ी है। Consider the following statement respect to the Forum of Election Management Bodies. Forum of Election Management Bodies of South Asia, जिसे हम बेटा फेम्बोसा कहते हैं। फेम्बोसा के बारे में आपने सुना होगा। क्वेश्चन नंबर 19 को देखिए। FEMBOSA was established at the third conference of heads of election management bodies of SAARC countries held at New Delhi. 10th annual meeting of FEMBOSA is hosted by Election Commission of India at New Delhi. India is the vice chair of FEMBOSA for the year 2020. पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है, 19 देखिए, जल्दी देखो बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फेम्बोसा, हाँ जी हाँ जी, डेवलपमेंट में निगरानी के लिए किया गया है। दमन गुप्ता बहुत अच्छे। FEMBOSA was established at the third conference of heads of election management, बिल्कुल सही है। टेंथ एनुअल मीटिंग हुई थी यहां पर। India is the vice chairman of FEMBOSA, गलत है। राइट आंसर 1 एंड 2 हो जाएगा, याद रखिएगा, क्योंकि इंडिया जो है बेटा चेयरपर्सन है फेम्बोसा का, याद रखिएगा। सो भारत जो है फेम्बोसा का चेयरपर्सन है 2020 में, वाइस चेयरपर्सन नहीं है। सो राइट आंसर 1 एंड 2 हो जाएगा। तो फेम्बोसा से खबर आ सकती है, forum for the forum of the election management bodies of South Asia. अब देखिए अगली खबर, ये देखो बेटा, ये करप्शन परसेप्शन इंडेक्स बहुत important. The corruption perception index is an index published by corruption perception, जल्दी बताओ क्वेश्चन नंबर 20 को देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 20 को देखो, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स इसे कौन पब्लिश करता है, जल्दी देखो, German Watch, Oxfam, World Economic, none of the above, जल्दी बताओ fast. Corruption perception index, corruption को लेके क्या परसेप्शन है भाई, याद रखिएगा ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि याद रखिएगा इसको पब्लिश करता है एमनेस्टी इंटरनेशनल, याद रखिएगा। सो एमनेस्टी इंटरनेशनल इसे लॉन्च करता है, बिल्कुल सही है, याद रखिएगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, सॉरी मैंने एमनेस्टी का, एमनेस्टी नहीं, ट्रांसपेरेंसी, सॉरी एमनेस्टी तो ह्यूमन, ह्यूमन राइट्स के लिए होता है। सो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने लॉन्च किया, राइट आंसर डी है। और याद रखिएगा, तो याद रखिएगा भारत की रैंक जो है, याद रखिएगा वो बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। इंडिया की स्कोर जो है बेटा 80 नंबर पर है, तो 180 देशों में 80 नंबर पे है करप्शन परसेप्शन को लेकर के। The rank is also shared by China, Benin, Ghana and Morocco, neighbouring Pakistan rank 120, तो याद रखिएगा, ठीक है। सो भारत की रैंक 80 नंबर पर है 180 देशों में। ये देखो बेटा, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए कितने क्वेश्चन हो गए हमारे, 20 हो गए। अब 21वां क्वेश्चन देखिए, ये देखिए ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, ये भी काफी अच्छा है कि ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, ये बहुत बड़ा इंडेक्स है। क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा, आपके न्यूज में आ सकता है। So global talent competitiveness index is release by, जल्दी बताओ। So global talent competitiveness index कौन रिलीज करता है, जल्दी बताओ फास्ट। सो विपो करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, इंसीड है, बोथ ए एंड सी। जल्दी बताओ फास्ट, जल्दी बताइए। So global talent competitiveness index इसे कौन रिलीज करता है? बहुत अच्छा। सो ग्लोबल टैलेंट को निकालता है इंसीड, आपको मालूम होगा। और इंडिया ने काफी अच्छा रैंक किया है, भारत की रैंक 72 हो चुकी है, पहले 80 नंबर पे थे। तो ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जो है बेटा, इसे INSEAD in partnership with the Adecco group and Google. So याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। तो होता क्या है कि 132 देशों में 72वां स्थान है टैलेंट को लेकर। दुनिया में टॉप किया है स्विट्जरलैंड, यूएसए और सिंगापुर ने। तो सबसे ज्यादा टैलेंटेड कंट्री स्विट्जरलैंड, फिर यूएसए, फिर सिंगापुर। भारत का स्कोर भी बुरा नहीं है, 72वां स्कोर है ग्लोबल टैलेंट में। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, 200 प्लस कर दो बेटा, अब तो मजा ही आ जाएगा, क्या बात है। तो 200 प्लस पहुंचा दो सब लोग, बहुत अच्छे। अब देखिएगा अगली खबर, ये देखो बेटा, न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी, ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की बहुत चांस है। सो न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकता है। 22वां क्वेश्चन, ये 22वीं खबर है न्यूक्लियर नॉन पॉलिफरेशन ट्रीटी को लेकर के, और ये बहुत बड़ी खबर बन सकती है, याद रखिएगा एग्जाम में आपके। 22वीं, With respect to the non-proliferation of nuclear weapon treaty, consider the following. It was brought in 1974 in response to the Indian nuclear test Smiling Buddha. All five permanent members of the United Nations Security Council among its members, India, Pakistan and Israel are the only nuclear countries that are non-signatories to the agreement. ध्यान से देखो, आंसर बहुत आसान है। क्वेश्चन नंबर 22 को देखिएगा बेटा, जल्दी देखो। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। सो, आपको non proliferation of nuclear weapon याद रखिएगा, आप न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाएंगे। ये देखो बेटा, जाहिर सी बात है परमानेंट मेंबर्स जो यूनाइटेड नेशंस के होंगे वो तो इसके मेंबर होंगे, ऑब्वियस सी बात है, ये तो बिल्कुल सही है। इंडिया, पाकिस्तान, इजराइल के साथ साथ नॉर्थ कोरिया और साउथ सुडान भी इसका सिग्नेटरी नहीं है, ये गलत स्टेटमेंट है, तीसरा तो हो ही नहीं सकता, याद रखिएगा।
ठीक है, तो याद रखिएगा राइट आंसर टू ओनली हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट भी गलत है। आपको मालूम होना चाहिए एनपीटी जो है 1985 में आई थी, याद रखिएगा। सो याद रखिएगा, हाँ जी, सो एनपीटी जो है, हाँ जी, तो 1985 में आई थी, तो याद रखिएगा ये बहुत अलग ग्रुप है, इससे कोई लेना देना नहीं है। और न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप आया था, याद रखिएगा 1974 में, जब इंडिया ने स्माइलिंग बुद्धा लॉन्च किया था। अमेरिका और ये जो पावरफुल नेशंस है ना, बहुत तेज हैं, ये खुद न्यूक्लियर वेपन बनाए भी, खुद टेस्ट भी करें, जरूरत पड़ने पर फेंक भी दें और दूसरे बनाए भी ना। भाई वाह, क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छे, ठीक है, हाँ जी। अगली खबर भी और बड़ी हो सकती है, क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईसवीं खबर भी बड़ी है, ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स। ये देखो ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स बड़ी खबर बन सकती है आपके एग्जाम में, ये देखिएगा। So global social mobility report was recently released by, जल्दी बताओ। So global social mobility report किसने रिलीज की थी? क्वेश्चन नंबर तेईस को देखिएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, UN department of economic and social affairs है, UN high commissioner for refugee है, एमनेस्टी है, जल्दी बताओ। बहुत अच्छा क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा। Global social mobility report, so global social mobility report कौन पब्लिश करता है? तो इसे पब्लिश किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। So India ranked at very low at 76 place out of 82। अब देखिएगा बयासी देशों में भारत की रैंक 876 है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने the global social mobility report ahead of the 50th annual meeting of list the India among the five countries that stand to gain the most from a better social mobility score that seeks to measure parameters necessary creating societies where every person has the same opportunity. So याद रखिएगा कि भारत में ऐसा तो होता नहीं है। सो होता क्या है कि ये रिपोर्ट क्या इसलिए बनाई जाती है कि जो हमारे देश में हर समाज में रहने वाले हर व्यक्ति को बराबर अपॉर्चुनिटी मिलती है या नहीं मिलती है। ये तो होता ही नहीं। आप जानते हैं हमारे देश में बराबर अपॉर्चुनिटी कहां है, ना इनकम में है ना एम्प्लॉयमेंट में है। तो सबको याद रखिएगा बराबर हमारे देश में तो मिलती ही नहीं है अपॉर्चुनिटी, तो इसीलिए हमारी रैंक काफी खराब है, 76 नंबर पर है। याद रखिएगा कि हम सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में बहुत नीचे हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट के अनुसार, याद रखिएगा। अगली खबर ये देखो बेटा, ये टाइम टू केयर रिपोर्ट, ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है। So time to care report, अगली खबर बहुत बड़ी है, क्वेश्चन नंबर 24 को देखिएगा। 24वीं खबर बहुत बड़ी है, द टाइम टू केयर, ये काफी बड़ी खबर है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर है। ये देखिए the time to care report which was in news recently release by. So time to care हमारी जिम्मेदारी है कि भैया समय आ चुका है कि केयर करो, किसकी करो? तो ये याद रखिएगा world economic forum, W H O, Paris school of economics, Oxfam, किसने निकाली है? चौबीसवां, चौबीसवां को देखो, टाइम टू केयर रिपोर्ट। ये टाइम टू केयर रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, इसे किसने निकाला है? बिल्कुल सही है बेटा, ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने निकाला है। Recently Oxfam International, international non profit organisation release the study time to care ahead of fifty annual meeting of W F.
Oxfam annual report reveals that hidden engine of the world economy is driven by unpaid care work of women and girls. तो याद रखिएगा, सो याद रखिएगा उन्होंने बताया था कि हमें महिलाओं और जो लड़कियाँ हैं उनकी केयर करनी चाहिए। तो ये वुमेन्स, वुमेन्स के ऊपर है, महिलाओं और जो गर्ल्स हैं उनकी केयर करनी चाहिए, अनपेड केयर वर्क याद रखिएगा, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली खबर ये देखिएगा, हाँ जी 25वीं खबर, ये बेटा जेंडर, जेंडर इनइक्वालिटी की खबर है, और क्योंकि जेंडर इनइक्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के मसले में। On an average women have just 3/4 of the legal rights of more. अब आप ये देखिएगा, women have just 3/4 the legal rights of men. अब ये देखिएगा बहुत बड़ी खबर है। तो याद रखिएगा इन्होंने बताया है कि महिलाओं के पास पुरुषों के कंपैरिजन में 3/4 ही लीगल राइट्स हैं। ये देखिएगा, ये काफी बड़ी खबर है। Women business and the law 2020 index was released by which of the following organizations? World Bank, World Economic Forum, UN Women या World Trade Organization? Question number 25 को देखिएगा। So women business and the law, तो ये देखिएगा बेटा, ये काफी बड़ी खबर है। ये किसने निकाली थी? तो women business and the law 2020 index याद रखिएगा। सो ये जो है बेटा वर्ल्ड बैंक द्वारा निकाली गई है। इंडिया प्लेस्ड एट 117 अमंग 190। तो आप देखिएगा भारत की रैंक 190 में 117 नंबर पर है। Women business and the law 2020 index to measure economic empowerment of women. So याद रखिएगा कि महिलाएँ इकोनॉमिकली आर्थिक तौर पर कितनी एम्पावर्ड हैं, इसके लिए रिपोर्ट निकाली थी वर्ल्ड बैंक ने, और इंडिया की रिपोर्ट काफी खराब है, याद रखिएगा। सो 25 क्वेश्चन हो गए, आधे क्वेश्चन हो गए, 50 क्वेश्चन होने हैं। तो याद रखिएगा बहुत बढ़िया, लाइक और शेयर हो जाए एक बार फिर से। और भाई साहब 200 प्लस लाइक होने चाहिए, अभी 25 क्वेश्चन बचे हैं। अच्छा आप लोग को बताना चाहूँगा एक बहुत अच्छी चीज कि भाई देखो ये मेरा सेशन है Current Affairs का, लेकिन आप जानते हैं कि साइंस भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और आज आप लोग के लिए साइंस का भी सेक्शन होने वाला है। पूरी कंप्लीट बायोलॉजी 5 दिन में हम आपको कराएँगे। कैसे कराएँगे वो आप देखिएगा, आज मजा आएगा। ये देखिए 26वीं खबर, ये देखिए किलर केयर 4, ये बहुत बड़ी खबर आ रही है। हमारी नई मिसाइल है किलर के फोर डीआरडीओ की। ये देखो बेटा किलर के फोर, जल्दी देखो क्वेश्चन नंबर 26। उससे पहले आप ये देख लीजिए जुबैर एहसानी सर का complete biology revision, human physiology part 1, endocrine skeleton muscular system, आज 3 बजे। बेटा याद रखिएगा जुबैर एहसानी सर पूरे 5 दिन में बायोलॉजी का जबरदस्त रिवीजन कराने वाले हैं यूट्यूब पर। आज दोपहर 3 बजे क्लास है, आना मत भूलिएगा। मतलब Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 5 दिन में पूरी बायोलॉजी का रिवीजन कराएँगे जुबैर एहसानी सर। भाई साहब एक बार सब लोग दिखा दो यार लाइक और शेयर। बेटा पूरी तबाही मचा देंगे, आतंक मचा देंगे, पूरी दुनिया को बता देंगे कि ऑनलाइन बेंचर्स सबसे ऊपर है। CDS 1 अब की बार पार करके दिखाएँगे। बहुत बढ़िया। तो ये देख लो बेटा जुबैर एहसानी सर की क्लास को मिस ना करना मेरी क्लास के बाद, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। आगे अब देखो बेटा, consider the following statement with respect to the K four missiles.
बेटा अब एग्जाम में देखो, अब एग्जाम में 20 दिन बचे हैं, अगर अब भी ना लगे तो क्या फायदा बेटा। अब एग्जाम में अगर अब भी ना लगो तो बेकार है, मैं सच बता रहा हूं, यूजलेस है। मतलब 20 दिन तो आप सुबह दोपहर शाम रात सब छोड़ दो, सिर्फ हमारे साथ लग जाओ, एग्जाम हम निकलवा के देंगे बेटा। देखिए K four missiles, it is a nuclear capable ballistic missile having strike range of 3500 kilometre. It is being developed by DRDO. It is developed for being deployed on the fleet of Kalvari class nuclear submarine. बहुत अच्छा, क्वेश्चन नंबर 26, जल्दी देखिएगा, आंसर दो, बहुत अच्छे <laughs> जल्दी देखो, बहुत अच्छे। तो बेटा it is a nuclear capable ballistic missile, बिल्कुल सही है, इसे डेवलप किया है डीआरडीओ ने, और याद रखिएगा कलवारी क्लास में नहीं लगेगी बेटा, यही तो गलत है, ये कलवारी क्लास में नहीं अरिहंत क्लास में लगेगी, बिल्कुल सही है। 1 and 2 is the right answer, शाबाश, बहुत अच्छे, very good, right answer B हो जाएगा। तो याद रखिएगा ये अरिहंत क्लास में लगेगी, कलवारी क्लास में नहीं लगेगी। 27वीं खबर, A new center for excellence for blockchain technology was inaugurated recently by the Ministry of Electronics and Information Technology at which of the following? New Center for Excellence for Blockchain Technology. देखो बेटा, इसे जो है अभी मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने किया है, माइटी ने, कहां पर? चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, बैंगलोर। जल्दी बताओ, ध्यान से देखो, आंसर दो। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का जल्दी बताओ, माइटी ने किया है, ministry of electronics and information technology. कहां? क्वेश्चन नंबर 27, जल्दी देखो, राइट आंसर बेटा बैंगलोर। अब देखो बेटा, जहां पर बात टेक्नोलॉजी से आ जाए तो हमारे देश में टेक्नोलॉजी कहां है? सारी बैंगलोर में है यार। राइट आंसर डी हो जाएगा, बहुत अच्छा, ठीक है, हाँ जी, ओके। ये देखो, ये भी काफी बड़ी खबर है, question number 28, who endorse, who endorse ICMR Truenat, Truenat test. बेटा ये देखो, मैं आपको गारंटी बताता हूं, ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की बहुत चांस है। ट्रूनाट, ये ट्रूनाट बहुत बड़ा खबर है, बहुत बड़ी खबर है, और भारत ने यहां पर बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। ये देख सकते हैं, Truenat which was in news is related to, जल्दी बताओ, a new class of antibiotics to combat drug resistant earth like exoplanet, new molecular test to diagnose TB, none of the above. जल्दी बताओ, ये भारत ने बनाया है, आईसीएमआर ने बनाया है, Indian council for medical research. बहुत बड़ी खबर है, जल्दी बताओ ट्रूनाट क्या है, फास्ट, जल्दी, बहुत तेज। सो ये ट्रू नाट क्या है, बहुत बड़ी खबर है, याद रखिएगा, new molecular test to diagnose TB, याद रखिएगा 28 का राइट आंसर सी, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की चांसेस बहुत ज्यादा हैं बेटा, 200 प्लस पहुंचाओ, बहुत मजा आने वाला है, जल्दी देखिएगा। हाँ जी, so recently WHO has mentioned that India made Truenat MTB molecular diagnostic test for pulmonary exoplanetary TB and हाई एक्यूरेसी, तो बहुत अच्छी एक्यूरेसी के साथ ये टेस्ट कर रहा है ट्रू नाट, याद रखिएगा। नेक्स्ट ये देखो 29वीं, India first ever sports model sports village is set to launch in. आपने सुना होगा बेटा, बहुत बड़ी खबर है। अब भारत चाहता है कि भारत भी ओलंपिक्स में उतने ही गोल्ड मेडल जीते जितने यूएसए, यूएसएसआर जैसे रशिया और चाइना जीतता है। तो भारत में स्पोर्ट्स को, विलेज को, स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए मॉडल स्पोर्ट्स विलेज बनाए गए हैं। जल्दी बताओ कहां बनाए गए हैं? बहुत अच्छा, जल्दी बताइए फास्ट, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जहां मॉडल स्पोर्ट्स विलेज भारत में कहां बनाए गए? मुझे मालूम है ज्यादातर लोग सी कहेंगे हरियाणा, क्योंकि हरियाणा स्पोर्ट्स में आ गया है, ऐसा नहीं है। राइट आंसर है बेटा उत्तर प्रदेश। राइट आंसर उत्तर प्रदेश के डी गाजियाबाद में दो गांव बनाए गए हैं, बहादुरपुर और खेरी वीरान। सो बहादुरपुर और खेरी वीरान ये भारत के पहले मॉडल स्पोर्ट्स विलेजेस हैं और ये आपके एग्जाम में आने की चांस बहुत ज्यादा हैं। सो बहादुरपुर और खेरी वीरान ये दो विलेजेस हैं, याद रखिएगा। ये इंडिया के दो बहुत ही मॉडल स्पोर्ट्स विलेजेस हैं, जिन दोनों को सेटअप किया गया है कहां पर? उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा। Very good question and very good answers by everyone. शाबाश मेरे बच्चों, आगे बढ़ते हैं और तबाही मचाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट तीसवीं खबर, Consider the following statement respect to the yada yada virus. हाँ जी, यडा यडा वायरस के बारे में सुना होगा, बड़ी खबर है। It belongs to the group of virus that only infect mosquitoes. Yada yada virus outbreak was recently reported in China. आपको मैंने इतनी बार पढ़ाया है, सीडीएस बहुत बड़ी चीज है, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखो बेटा, अगर हम बात करते हैं वायरसेस की या किसी भी चीज की, मैंने आपसे कहा है कि जब भी कोई खबर किसी स्टेटमेंट में यह आ जाता है ना, तो यह गलती होता है, यह गलत है, यह सही है, राइट आंसर टू ओनली हो जाएगा। सो ओनली इनफैक्ट बिल्कुल गलत है, सो ओनली नहीं हो सकता, ओनली हमेशा गलत होता है। तीसवें का राइट आंसर बी है, याद रखिएगा। तो न्यू वायरस ऑस्ट्रेलियन मॉस्किटोज याद रखिएगा। हाँ जी, चाइना में रिपोर्ट किया गया था। हाँ जी, हाँ जी, sorry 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 sorry, अरे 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 अरे, are correct, sorry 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 sorry, ये सही है बेटा, हाँ जी ये सही है, ये गलत है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में था बेटा, I am really sorry, sorry, ये ऑस्ट्रेलिया में, आई एम रियली सॉरी, गलती हो गई मुझसे। ओके, राइट आंसर ए हो जाएगा क्योंकि बेटा ये ऑस्ट्रेलिया में देखा गया था, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ऑस्ट्रेलिया में ही था। Consider the following statements with respect to the NIA amendment. अब देखो एनआईए आप जानते हैं नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो हमारे देश में है, क्वेश्चन नंबर 31। ये देखो बहुत बड़ी खबर है, एनआईए में अमेंडमेंट हुआ है। देखो the amendment enables the central government to designate sessions court as special court for NIA trials. अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर 31, It gives NIA extraterritorial jurisdictions, allow the agency to register a case when Indians living abroad or Indian asset based in a foreign country come under attack from terrorist. पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट नॉट करेक्ट है? 31 को देखिएगा, जल्दी बताओ। एनआईए आपने सुना होगा, national investigating agency. The amendment enables the central government designate sessions court as special court. बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही है। इट गिव्स एनआईए एक्स्ट्रा, ये भी सही है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, नाइदर वन नाइदर टू, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट सही है। पूछा गया था नॉट करेक्ट, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट सही है। अब एनआईए को यह अधिकार है कि याद रखिएगा कि वो सेशंस कोर्ट बनाई जा सकती है स्पेसिफिकली फॉर एनआईए के लिए। और दूसरी चीज यह है कि इनका जुरिस्डिक्शन क्षेत्र बढ़ रहा है, मतलब रेड टेपिज्म कम हो रहा है, प्रोटोकॉल का कंसेप्ट कम हो रहा है, याद रखिएगा। हाँ जी, नेक्स्ट ये देखो बेटा, ये ओ हो हो मिजरी इंडेक्स, बहुत बड़ी खबर। मिजरी का मतलब क्या होता है? दुख। दुख मतलब मिजरी का मतलब क्या होता है? दुख। और लोग कितना परेशान हैं, दुखी हैं, इसके लिए मिजरी इंडेक्स बनाया गया है। और याद रखिएगा कि भारत में, I am really sorry to say, लेकिन लगातार मजबूरियाँ, परेशानियाँ बढ़ती जा रही हैं। मिजरी इंडेक्स से क्वेश्चन आने की बहुत चांस है। Consider the following statement respect to the global misery. It is equal to the sum of inflation and unemployment. The higher the index the less is the misery. बहुत अच्छा, ध्यान से देखो भैया, इसका आंसर तो गलत हो ही नहीं सकता, समझो। अब होता क्या है, मिजरी का मतलब होता है दुख। लोगों का दुख कब बढ़ता है? जब इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट दोनों बढ़ता है। जाहिर सी बात है, महँगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, तो भैया आपकी दुख भी बढ़ेगा, बिल्कुल सही है। लेकिन हायर द इंडेक्स मतलब ये जितना ज्यादा होगा तो जाहिर सी बात है लोगों का दुख भी उतना ज्यादा होगा ना, क्योंकि इंडेक्स जितना बढ़ता जाएगा लोगों का दुख भी बढ़ता जाएगा। ये गलत है, one only is the right answer. Question number 32 का राइट आंसर ए होगा, क्योंकि बेटा जब देश में इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, लोगों का दुख बढ़ेगा ना, कम थोड़ी ना होगा। और मिजरी इंडेक्स याद रखिएगा, याद रखिएगा कि भारत में लगातार ये बढ़ता जा रहा है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे ये देखो बेटा, ये खबर मैं गारंटी बता रहा हूं, ये खबर एग्जाम में आने वाला है। ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन, ये बहुत बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ी खबर है। 33, 33वीं खबर काफी बड़ी खबर है, याद रखिएगा बेटा। ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन, ये देखिएगा, तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन ये इको लेवल दिया जाता है, आपको सुना होगा। Consider the following statement respect to the blue flag certification. It can be obtained by a beach or a sustainable boating tourism operator and serves as an eco label. The certification is awarded by the United Nations Law of the Sea Conventions. पूछा गया है कौन सा सही है, क्वेश्चन नंबर 33 को देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन आपको मालूम है, ये इको लेबल्स होते हैं और आपको मालूम होना चाहिए भी 2021 में भारत की सात बीचेस को ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन एक बार में दिया गया है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, लेकिन ये गलत है बेटा, यूनाइटेड नेशंस के पास यही काम नहीं है कि वो करेगा। तो याद रखिएगा, <coughs> हाँ जी, तो याद रखिएगा, <coughs> हाँ जी, तो याद रखिएगा इसे जो है बेटा Denmark based non profit foundation for environment education, so foundation for environment education जो कि डेनमार्क में है वो देती है एफईई। तो यूनाइटेड नेशंस इसे नहीं देता है, इसे देता है foundation for environmental education FEE। और आपको मालूम होना चाहिए कि भारत की सात आठ बीचों को एक साथ दे दिया गया है। ये शिवराजपुर बीच है, घोगोंडा बीच है, भोगेव बीच है, आपको मालूम होना चाहिए। अभी मैंने एक्सप्रेस 375 365 में बताया था, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। ये देखो चौंतीसवीं खबर जिसका नाम है Kyaukphyu town which was in news is located in, जल्दी बताओ ये क्याप्यू टाउन ये काफी न्यूज में था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस को देखिएगा, ये काफी न्यूज में था क्याप्यू टाउन, जल्दी बताओ ये क्यों न्यूज में था, जल्दी फास्ट। तो क्याप्यू टाउन के बारे में आपने सुना होगा, क्याप्यू टाउन, हाँ जी ये न्यूज में था, कहां पर है जल्दी बताइएगा। अरे भैया ये चाइना वाले हैं ना, मानेंगे नहीं बेटा, ये म्यांमार में है। अब होता क्या है कि भारत के जो पड़ोसी है ना, जैसे नेपाल है, पाकिस्तान है या म्यांमार है, उनसे चाइना क्या कर रहा है, लगातार अपने रिश्ते अच्छे करने की कोशिश कर रहा है। और China to develop a multi billion dollar deep sea port in Myanmar Kyaukphyu town along the Bay of Bengal. अब देखिएगा चाइना साउथ चाइना सी में क्या कर रहा है, अपने दबदबे को स्ट्रांग कर रहा है और वो चाहता है कि बे ऑफ बंगाल वाले एरिया में भी दबदबा टाइट करे, इसलिए वो पाकिस्तान हो गया, उससे अरेबियन सी साइड से इधर जो नेपाल हो गया, म्यांमार हो गया, उनसे रिश्ते अच्छे करने की कोशिश कर रहा है। तो भारत ने भी उल्टी चाल चली है, भारत जो है वियतनाम, इंडोनेशिया, इन सबसे अच्छे रिश्ते कर रहा है ताकि साउथ चाइना सी में भारत भी अपना दबदबा स्ट्रॉन्ग कर सके। बहुत अच्छी, शाबाश। Consider the following statement with respect to the A H nine nine H nine nine two virus which was in news recently. H nine N two, जल्दी बताओ ये वायरस सुना होगा 35। It is a subtype of the influenza A virus which causes human influenza as well as bird flu. The viruses are found in the wild birds and are endemic in poultry in some countries. जल्दी बताओ H nine nine two के बारे में आपने सुना होगा, H nine nine two, बहुत बढ़िया, शाबाश। It is a subtype of influenza A virus और याद रखिएगा ये पोल्ट्रीज वगैरह में पाया जाता है। Both one and two is the right answer. So Indian scientist detected country's first case of infection with rare virus, याद रखिएगा। India first case of bird flu cause by rare variety of H nine nine two और याद रखिएगा 17 month old boy of Maharashtra में देखा गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये देखिएगा अगली बड़ी खबर भी काफी बड़ी है, छत्तीसवीं खबर।
ये देखो state energy efficiency preparation index. अब ये समझो बेटा, हमारा जैसे भारत जैसा देश है, यहां पर बिजली की वैसी ही कमी है। अब उसमें क्या है कि एनर्जी एफिशिएंट हम कितने हैं भाई, जाहिर सी बात है घर में एलईडी बल्ब लगाओगे या बेटा सीएफएल लगाओगे तो बिजली का कंजम्पशन कम होगा, तो उसके ऊपर आप याद रखिए, अब दुनिया में जो है एनर्जी की बात नहीं, अब एनर्जी एफिशिएंसी की बात हो रही है, याद रखिएगा। So state energy efficiency preparedness index की बात आती है। Consider the following statement respect to the state energy efficiency index. जल्दी देखो क्वेश्चन नंबर 36। हाँ जी, the index highlights the achievements of India's energy policy and provides recommendation to support the government goals for promoting well-functioning energy markets and boosting deployment of renewables. It was released by the International Agency Agency in partnership with Niti Aayog. पूछा गया है कौन सा सही है। सो, जल्दी बताओ स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स, जल्दी ध्यान से देखो, आंसर आपको मालूम चल जाएगा। ठीक है, अभी मैं सब बताऊंगा अमन साहब, पहले क्लास कर लो फिर सारी चीजें बता दी जाएंगी लास्ट में। ठीक है, हाँ जी, अब देखो द इंडेक्स याद रखिएगा दोनों स्टेटमेंट गलत है, नाइदर वन नाइदर टू। कारण यह है state energy energy tracks the progress energy efficiency. So याद रखिएगा, तो एनर्जी पॉलिसीज के ऊपर नहीं है, सो ये एनर्जी एफिशिएंसी के ऊपर है। और याद रखिएगा इसे कौन निकालता है, तो इसे जो है bureau of energy efficiency BEE निकालता है। तो इसे ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी निकाला जाता है, नीति आयोग का कोई लेना देना नहीं है, association for alliance for energy efficient economy, याद रखिएगा। नेक्स्ट, बहुत अच्छे, बाबा कल्याणी कमेटी। हाँ जी, Baba Kalyani committee is related to which of the following, जल्दी बताओ। सो क्वेश्चन नंबर 37 देखिएगा, Baba Kalyani committee, special economic zone policy, micro small medium enterprise, loss making public sector undertaking, national education policy review. Baba Kalyani committee, जल्दी देखो ये बाबा कल्याणी कमेटी किससे रिलेटेड है, क्वेश्चन नंबर 37। हाँ जी, सो बाबा कल्याणी कमेटी जल्दी बताओ किससे रिलेटेड है बाबा कल्याणी। हाँ जी, तो याद रखिएगा ये special economic zone policy, SEZ policy से रिलेटेड है Baba Kalyani. Union commerce industry railway minister recently chaired meeting New Delhi, review the remaining recommendations of Baba Kalyani reports zone. ठीक है, तो हमारे देश में याद रखिएगा, तो हमारे देश में याद रखिएगा कि ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमिक जोन बनाने हैं ताकि भारत के एक्सपोर्ट सेक्टर को प्रमोट करना है। बहुत अच्छा। Next question number 38, global economic prospects, economic prospects report was published recently by which of the following organisation? Economic prospect, ये तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट कौन निकालता है, 38 को देखो, हमेशा आंसर मिल जाएगा। देखो बेटा इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट वगैरह जो होती है ना वो हमेशा एक ही द्वारा निकाली जाती है। जल्दी बताओ फास्ट, इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट, जल्दी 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 जल्दी, लाइक और शेयर होते रहना चाहिए, बहुत अच्छे। सो इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट जो है वो वर्ल्ड बैंक द्वारा निकाली जाती है। हाँ जी, तो याद रखिएगा इन्होंने बताया था कि भारत की जो बेटा आपकी भारत की जो वो होगी इकोनॉमिक ग्रोथ वो कम होगी, जाहिर सी बात है वो ऑलरेडी कम हो गई। उन्होंने कहा था कि 6 नहीं 5 होगी, यहाँ 5 भी छोड़िए माइनस ट्वेंटी थ्री हो गई क्योंकि कोविड नाइनटीन फैल गया था। एनीवेज, आगे बढ़ते हैं, ये देखो बहुत बड़ी खबर है, विंग्स इंडिया, ये बहुत बड़ी खबर है, ये विंग्स इंडिया की बड़ी खबर है, देख लो बेटा, क्वेश्चन नंबर 39 एग्जाम में आ सकता है। Wings India 2020 which was in news, organised by ministry of civil aviation, airports authority, FICCI, all of the above. ये बेटा एयर शो होता है, काफी इंपॉर्टेंट है विंग्स इंडिया, जल्दी बताओ इसने किसने किया था विंग्स इंडिया, जल्दी बताओ बेटा, 200 होने वाले हैं, 200 प्लस कर दो, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो विंग्स इंडिया के बारे में आपने सुना होगा, न्यूज में था, इसे बेटा ये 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 तीनों ने मिलकर कराया था। So Wings India Asia largest and most popular gathering in the industry to be held in Hyderabad, याद रखिएगा। Organise by ministry of civil aviation, government of India, AI and FICCI, याद रखिएगा। सो ये काफी इंपॉर्टेंट है, सिविल एविएशन के लिए होती है, याद रखिएगा। विंग्स इंडिया ये हैदराबाद में हुई थी। ये देखो 40वीं खबर भी बड़ी है, migration and mobility partnership agreement. Migration and Mobility Partnership Agreement often seen in the news is an agreement between India and <coughs> 40वां देखिएगा। So migration and mobility partnership, देखो बेटा यूएसए, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, स्वीडन किसके साथ इंडिया ने किया है, जल्दी बताओ। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर ध्यान से देखिएगा 40, क्वेश्चन नंबर 40 को देखिए, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 40 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इंडिया ने फ्रांस के साथ किया है। सो देखिए, union cabinet has recently given approval for ratification of migration mobility partnership agreement India and France. The agreement was signed in 2018 during the state visit of French president. The agreement represents a major milestone enhancing people-to-people contacts, fostering mobility of students, academic research and skilled professionals, strengthening the cooperation on issue relating to irregular migration and human trafficking between the two sides. So याद रखिएगा ये माइग्रेशन और मोबिलिटी का था, बहुत इंपॉर्टेंट हमारा इंडिया के साथ फ्रांस के साथ। ओके, अब देखो 41 जो कुटपुई, जो कुटपुई festival which was in news, जल्दी बताइएगा। हाँ जी, आपको मालूम है ट्राइबल फेस्टिवल्स हमारे यूपीएससी वाले बहुत पूछते हैं। ये जो कुटपुई फेस्टिवल आपने सुना होगा, न्यूज में था, किसका फेस्टिवल होता है? मीजो, बोडो, गारो हो, जल्दी बताओ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यूपीएससी को ऐसे क्वेश्चन <coughs> बहुत पसंद है। जैसे नगोबा जटारा भी बताया था जो गोंड ट्राइब्स का होता है, वैसे ये मीजो ट्राइब्स का होता है जिसका नाम है जो कुटपई। The Mizoram state government organising Zo Kutpui festival across 10 states in the country, also in other countries, याद रखिएगा। सो याद रखिएगा ये बाकायदा जो है यूएसए में, म्यांमार में, मणिपुर में, बांग्लादेश में और भारत के 10 राज्यों में होता है मीजो ट्राइब्स के लिए, उनके यूनिफिकेशन के लिए काफी अच्छी खबर है। नेक्स्ट 42, ये देखिएगा, Indian seasonal energy efficiency ratio ISEER is the energy performance index use for which of the following, जल्दी बताओ। Indian seasonal energy efficiency ratio, electric vehicle, water heaters, microwave ovens, room air conditioner. ध्यान से देखना, आंसर अपने आप मिल जाएगा। सो एनर्जी एफिशिएंसी, पहले आपको यह समझना पड़ेगा एनर्जी एफिशिएंसी किसके लिए निकालेंगे, electric vehicle, water heater, microwave और सीजनल है, सीजनल समझ लो तो सीजनल किसके लिए हो सकता है जल्दी बताओ। तो सीजनल ऊपर से एनर्जी एफिशिएंसी है, सबसे ज्यादा बिजली कौन खाता है बेटा, ये हमारे एयर कंडीशनर ही तो खाते हैं। So Indian seasonal energy efficiency ratio जो है बेटा ये निकाला जाता है एयर कंडीशनर्स के लिए, राइट आंसर डी हो जाएगा। <clears throat> हाँ जी ठीक है, आगे ये देखिएगा बेटा, ये इंडियन साइंस कांग्रेस, ये बड़ी खबर बन सकती है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 43 बड़ी खबर बन सकता है, याद रखिएगा। Indian science congress inauguration of farmer science congress, तो फार्मर्स के लिए साइंस कांग्रेस ये बहुत बड़ी कांग्रेस थी। कांग्रेस का मतलब ये नहीं इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं होता, कांग्रेस का मतलब होता है जहां लोग इकट्ठा हो। Consider following statement respect to the farmer science congress 2020, question number 43। The theme of the first ever such event is science and technology rural development. <coughs> It was organized as a part of 107th Indian Science Congress at University Agricultural Science, New Delhi. बहुत आसान है, ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए और जवाब दीजिए। बिल्कुल मैं बताऊंगा बेटा, अभी सब बेटा सात क्वेश्चन के लिए रुक जाओ, सब कुछ है, ठीक है। तो बेटा याद रखिएगा इट वाज, ये गलत है, पहली चीज ये बेंगलुरु में हुआ था, ठीक है, और ये इसका थीम भी नहीं था, राइट आंसर डी हो जाएगा क्योंकि कारण ये है। तो याद रखिएगा, हाँ जी, द फार्मर साइंस कांग्रेस जो है ये 107 साल में पहली बार हुई थी, फार्मर्स इनोवेशन साइंटिफिक वैलिडिटी याद रखिएगा। तो याद रखिएगा ये बैंगलोर में हुई थी, एक सौ, एक सौ बीस लोगों ने, 120 ऑर्गेनाइजेशन साथ लिया था, farmers innovation and their scientific validity. तो थीम ये था farmers innovation and scientific validity, ये बैंगलोर में हुई थी, याद रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। Sukanya project sometimes in in the news is an initiative, हाँ जी, दिल्ली, हैदराबाद, जयपुर, कोलकाता। सुकन्या प्रोजेक्ट आपने सुना होगा 44, सुकन्या जल्दी बताओ, ये सुकन्या प्रोजेक्ट, हाँ जी आपने सुना होगा, sometimes in in news is the initiative in, जल्दी बताइए, छह क्वेश्चन बाद अभी सब कुछ बताऊंगा आपको कहां चीजें मिलेंगी। तो सुकन्या जो है बेटा ये कोलकाता में चलाया गया, कोलकाता पुलिस ने सुकन्या प्रोजेक्ट चलाया गया है। Girls studying school and college in the city well defence. तो याद रखिएगा कि जो शहर में रहने वाली लड़कियां हैं उन्हें जो है सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग पहुंचानी है स्कूल और कॉलेज की लड़कियों को। ये कहां पे कोलकाता पुलिस ने शुरू किया था, याद रखिएगा। हाँ जी, ये देखो 44 हो गया, 45 ये भी बड़ी बड़ी खबर है। National initiative for school heads and teachers holistic advancement, national initiative for school heads and teachers holistic advancement, ये काफी बड़ी ट्रेनिंग प्रोग्राम है भारत सरकार का, याद रखिएगा। 45 With respect to the Nishtha program, consider following. It aims to identify and encourage talented children to enrich their skills and knowledge. It was launched by Ministry of HRD. Question number 45 को देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी देखिएगा। निष्ठा कार्यक्रम आपने सुना होगा निष्ठा के बारे में, जल्दी बताइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, शाबाश, बहुत अच्छा। It aims to identify talented children, गलत है बेटा, क्योंकि अभी मैंने बताया है कि स्कूल हेड्स एंड टीचर्स के होलिस्टिक एडवांसमेंट के लिए, सो टीचर्स के लिए है ना कि बच्चों के लिए है। और निष्ठा सुना होगा, national institute for school heads and teachers holistic advancement. ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत आते हैं कि निष्ठा इनिशिएटिव क्या है। So national initiative for school heads and teachers holistic advancement, so teacher और प्रिंसिपल्स के होलिस्टिक एडवांसमेंट के लिए शुरू किया गया था, याद रखिएगा। ओके, ये देखो, consider the following statement respect to the e visa. Question number 46, आपने सुना होगा ई वीजा के बारे में। It is an online process where there is no paper work involved and all the process happens online. It is valid for entry only through airports and not through seaports. One can apply e visa at the airport. बहुत आसान है, क्वेश्चन नंबर 46 को देखिएगा। हाँ जी, जल्दी देखो, ई वीजा अभी आपने सुना होगा, हमारे देश में काफी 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 न्यूज में था ई वीजा, आपने सुना होगा। ई वीजा मतलब electronic visa. So it is an online process where there is no paper work involve, बिल्कुल सही है। लेकिन ये एयरपोर्ट से थोड़ी ना बेटा, सी पोर्ट से भी होगा। ये एयरपोर्ट पे थोड़ी ना, आपको एयरपोर्ट पे तो आप वीजा ऑन अराइवल करते हैं, ये आपको पहले लेना पड़ेगा। राइट आंसर वन ओनली हो जाएगा। तो याद रखिएगा, अभी e visa valid entry to 28 designated, 5 designated sea ports, available national 169। तो एक सौ उनहत्तर देशों में याद रखिएगा ई वीजा की सुविधा शुरू कर दी गई है, याद रखिएगा। हाँ, अब आपको वीजा इलेक्ट्रॉनिकली मिल सकता है, ठीक है। Performance grading index aims to evaluate the performance of which of the following. Performance grading index सुना होगा आपने 47 के बारे में। परफॉर्मेंस ग्रेडिंग, हाँ जी, cyber safety, school education, rural urban sanitation, aspiration district programme. जल्दी बताओ परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस कहां पर ही देखी जाएगी भाई, जल्दी बताओ, बहुत ही आसान है। तो परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स, जाहिर सी बात है कि हमारे देश में परफॉर्मेंस ग्रेडिंग जो है स्कूल एजुकेशन सिस्टम में ही हो सकती है, बिल्कुल सही है। Evaluate performance school education system, ministry of HRD has designated 70 indicator based metric called performance grading to, ठीक है, 70 इंडिकेटर्स बनाए हैं और मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी, जिसे आजकल हम लोग मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से जानते हैं। ये देखो बेटा 48वीं खबर, ये भी काफी बड़ी खबर है। इवाली, इवाली के बारे में सुना होगा, ये देख सकते हो बेटा, हाँ जी। EVALI, which was in news related to vaping related illness, a new antibiotic resistance bacteriophages, new synthesized protein, none of the above. EVALI क्या है? 48, हाँ जी।
आपने न्यूज में सुना होगा, हाँ जी, इसीलिए आप देखते होंगे हमारे देश में ई सिगरेट, ई हुक्का ये सब बंद कर दिया गया है। तो ई सिगरेट, ई हुक्का सब पे रोक क्यों लगा दिया गया? वेपिंग रिलेटेड इलनेस, जो लोग जो है ना बेटा आजकल इलेक्ट्रॉनिक होता है, ई सिगरेट और vaping product use associated lung injury. तो ई सिगरेट और vaping product use associated lung injury, it is a new name given to vaping related illness. तो इसीलिए याद रखिएगा भारत में आजकल आप देख सकते हैं ई सिगरेट्स, ई हुक्का वगैरह पे रोक लगा दी गई है, याद रखिएगा, इसीलिए लगाई गई है। इवाली, <clears throat> हाँ जी, extraocular vision sometime seen in a news, आपको सुना होगा एक्स्ट्राक्यूलर विजन। ये एक्स्ट्राक्यूलर विजन क्या होता है जल्दी बताइएगा। Trouble focusing when reading or looking at computer, the blurred vision of the object at distance, the ability to without eyes, the condition where optic nerve of the eyes affected. ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। एक्स्ट्राक्यूलर विजन के बारे में आपने सुना होगा, ये बहुत बड़ी खबर थी। अभी एक नई स्पीशीज ऑफ सी, अभी समुद्र में एक स्पीशीज मिली है स्टार फिश की, जिसको याद रखिएगा जो बिना आंखों के देख सकती है। For the first time researcher shown the species of brittle stars which relative star fish can see through this have eyes. तो याद रखिएगा स्टार फिश की एक स्पीशीज है जो याद रखिएगा बिना आंखों के देख सकती है, इसे एक्स्ट्राक्यूलर विजन कहा जाता है। और ये बेसिकली कैरेबियन सी में पाई गई है, याद रखिएगा। तो कैरेबियन सी में पाई गई है, याद रखिएगा, ये रिलेटिव ऑफ स्टार फिश है, याद रखिएगा। हाँ जी, ये extraocular vision. First of its kind rehabilitation centre for fresh water turtles, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Rehabilitation centre for fresh water turtles कहां पे बन रहा है, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 50, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 50, हाँ जी जल्दी बताइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की बहुत चांसेस हैं, जल्दी। हाँ जी, तो जाहिर सी बात है राइट आंसर है बिहार के भागलपुर में, तो भागलपुर डिवीजन में बनाया जा रहा है, बिल्कुल सही है, राइट आंसर ये हो गया सी। तो ये हो गया बेटा, याद रखिएगा। हाँ जी, तो ये अब देखो बेटा बात समझो, अब पहले दो मिनट मेरी बात सुनना। ये हो गया बेटा जनवरी 2020, अब जनवरी 2020 हो गया। अब सुनो, आपने पूरा कर लिया, अब सुनना बेटा ध्यान से, कैसा लगा सेशन सब लोग पहले बताइएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। अब सुनो बेटा, जनवरी 2020 हो गया, मैंने क्वेश्चंस करा दिए। अब आपको क्या चाहिए होगा, अब आपको चाहिए होगा कि क्वेश्चन पीडीएफ, अब आपको क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए होगा और आपको कंटेंट का पीडीएफ चाहिए होगा। तो भैया क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए और कंटेंट का पीडीएफ चाहिए, तो इसके लिए ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप को डाउनलोड करिए। ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर आप जाएंगे, वहां पर आपको मिल जाएगा। सो क्वेश्चन पीडीएफ और कंटेंट पीडीएफ दोनों मिलेगा, याद रखिएगा, ठीक है। सो ऑनलाइन बेंचर्स की ऐप पर भाई लाइक बटन तो दिखाओगा अच्छा लगा तो।
लेकिन इसके बाद अब आपको Current Affairs कुछ नहीं करना है, ठीक है। हाँ जी, अच्छा अब सुनो, इसके अलावा अब तीन बजे आपको मालूम है कि हम पांच दिन में पूरी बायोलॉजी का रिवीजन कराएंगे। आज दोपहर तीन बजे डॉक्टर जुबैर एहसानी सर की क्लास देखना ना भूलें। आज हम लोग बेटा endocrine system, skeleton system, muscular system, तो तीन बजे तो ये सेशन आपको करना है। मतलब अगले बीस दिन बेटा तुम्हें लगना ही लगना है, आप समझो। उसके बाद हम लोग आपके लिए CDS 1 का थर्टी डेज रिवीजन सीरीज चला रहे हैं। तीन घंटे की मैराथन आपको मिलती है शाम को पांच से आठ। देखो बेटा कितना बढ़िया आपके लिए कर रहे हैं, डेली पांच बजे आपको यह मिल रहा है। अब समझो, सुबह आठ बजे डॉक्टर अमित सिसोदिया वोकैब ले रहे हैं, एक बजे मैं Current Affairs ले रहा हूं, तीन बजे जुबैर सर साइंस ले रहे हैं, पांच बजे बेटा ये मैराथन मिल रही है, और रात को आठ बजे daily current affairs, आपको जो एक्सप्रेस 365 Current Affairs है, daily current affairs, वो मतलब समझ रहे हो, सुबह आठ बजे वोकैब, एक बजे Current Affairs, ठीक है, आठ बजे वोकैब, एक बजे Current Affairs, तीन बजे जो है, तीन बजे बेटा जनरल साइंस, पांच बजे सीडीएस मैराथन, आठ बजे जो है आपका Current Affairs. मतलब इन सारे सेशन में आना है। इन सारे सेशंस में आओगे ना तो तुम्हें बहुत फायदा होगा। मतलब हम सीडीएस इस बार मिलकर निकालेंगे और CDS 1 2021 की बैंड बजा देंगे। कैसा रहा जल्दी बताओ सब लोग, <clears throat> कैसा लगा जल्दी बताओ सब लोग क्लास आज का। अब कल दोपहर दो बजे आएंगे, ठीक है। अब इससे पहले जुबैर एहसानी सर की क्लास में आ रहे हैं ना बेटा, वो तो देखो अब होता क्या है, मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताऊं जो लोगों का मिसकंसेप्शन है। पिछली बार सीडीएस का एग्जाम कब हुआ सुनो, पिछली बार सीडीएस का एग्जाम हुआ बेटा आठ नवंबर को, समझो आठ नवंबर दो हज़ार बीस को क्वेश्चन एग्जाम हुआ। और याद रखिएगा कि तीन नवंबर की न्यूज थी उसमें, तो तीन नवंबर की न्यूज थी उसमें, याद रखिएगा। सो आठ नवंबर को पेपर था और तीन नवंबर की न्यूज थी। तो बेटा कोई गारंटी नहीं है आपको, मतलब अगर सात फरवरी को पेपर है तो दो तीन फरवरी तक का Current Affairs तो करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। हाँ जी, तीन बजे अब आना है जुबैर एहसानी सर की क्लास, ठीक है। Thank you भाई, कैसा लगा सबको सेशन भाई? अब आप लोग की जिम्मेदारी है कि सेशन को अपने दोस्तों तक पहुंचाना है आपको, ठीक है। Okay, have a nice day. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Current Affairs होगा।